कांगड़ा की धरती शक्ति पीठों की धरती है। भारत की आस्था अध्यात्म का एक तीर्थ है। बैजनाथ से लेकर काठगढ़ तक इस भूमि में बाबा भोले की असीम कृपा पर हमेशा बनी रहती है। आज कांगड़ा में हूं तो स्वाभाविक है ये मैदान से लेकर के सब पुरानी यादें स्वाभाविक रूप से ताजा हो जाती है। शांता कुमार जी के साथ बरसों तक काम करने का अवसर मिला। जब मैं यहां रथ यात्रा करते हुए आया था तो हमारा रथ कोटला पोल होकर के गुजरा था और तब शाहपुर के बाजार में ऐतिहासिक सभा हुई थी और जिसकी चर्चा लंबे अरसे तक रही थी। हमारे कांगड़ा के चौधरी विद्यासागर जी, शाहपुर से हमारे रामरतन पटाकू जी, हमारे पालमपुर से कैप्टन आत्मा आत्माराम जी, चंबा से किशोरीलाल जी, ऐसे अनेक साथियों के साथ लंबे अरसे तक काम करने का मुझे मौका मिला। और यहां किशन कपूर बैठे हैं, उनकी वो पुरानी जीप लेकिन कभी कभी हमें पहुंचा देती थी। साथियों, आज हिमाचल 21वीं सदी में विकास के जिस अहम पड़ाव पर है, वहां उसे एक स्थिर और मजबूत सरकार की जरूरत है। जब हिमाचल में स्थिर सरकार होगी, उसके पास डबल इंजन की ताकत होगी, दूर करेगा और नई ऊंचाई भी उतनी ही तेजी से प्राप्त करेगा। ये काम सिर्फ और सिर्फ भाजपा ही कर सकती है। मैं हिमाचल भाजपा को विकास का नया संकल्प लेने के लिए इतना अच्छा घोषणा पत्र बनाने के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं। हिमाचल भाजपा के 11 शुभ संकल्प यहां के विकास को नई ऊंचाई पर ले जाएंगे। साथियों, Congress कभी हिमाचल को स्थिर सरकार नहीं दे सकती है, नहीं वो चाहते हैं। आप देखिए, आज जहां Congress की सरकारें बची हैं, गिन गिन करके दो ही सरकारें बची हैं, एक है राजस्थान में और छत्तीसगढ़ में, और वहां से खबरें कभी विकास की आती है? नहीं आती है। वहां से खबरें आपस में झगड़े की ही खबरें रहती है। अगर यही चलता रहा तो राज्य का विकास हो सकता है क्या? हो सकता है क्या? नहीं नहीं, हाथ ऊपर मत करो, मुंह से बोलो, हो सकता है क्या? हाँ, मेरा तो अनुभव कहता है Congress यानी अस्थिरता की गारंटी, Congress यानी भ्रष्टाचार घोटाले की गारंटी, Congress यानी विकास कार्यों में रोड़े अटकाने की गारंटी। साथियों, भाजपा ने राजनीति में विकास को अपनी सर्वोच्च प्राथमिकता बनाया है।